जहें हीं दोस्तों आप लोग कैसे हैं? दोस्तों यहाँ वीडियो हम आजमगर्द और साहघंज की बीच जो इलेक्ट्रिकेशन और डबλιंग का काम चलना है उसमें हमने बनाया है दोस्तो यह तस्वेर में जो आप देख रहे हैं यहाँ इसका लोकेशन आजमगड़ और सराय रानी के बीच का है दोस्तो इस लोकेशन में आप देख सकते हैं कि आजमगड़ और सराय रानी के बीच डबलिंग का काम बहुत ही तेज हो रहा है सब मिला जुलाकर आजमगण और सागंज की बीच डबलिंग का काम बहुत ही तेज से चलना है और आजमगण और सागंज की बीच इलेक्टिफिकेशन का काम तो अभी ना मात्रा के बराबर है ना ही foundation बना है ना ही कुछ बना है और ना ही अभी यहाँ पर पोल्स वेगारा कुछ गिरे हैं दोस्तों आप अच्छे से तद्वीर में देख सकते हैं कि जो मिट्टी डालने काम था या मिट्टी को पाटने काम था वो हो गया है दोस्तों तब तक आप लोग देखिए वीडियो दोस्तों वह होगे आजमगण और सरायरानी के बीच का डबलिंग का काम दोस्तों यहां जो आप लोकेशन देख रहे हैं यहां सरायरानी और सरायमीर की बीच का है जहां पर आप देख सकते हैं अच्छे तरीके से कुछ दूर से यहां पर डबलिंग का काम भी स्टार्ट हो गया है जैसे आप तस्वीर में अच्छे से देख सकते हैं कि जो मिट्टी डालने का काम था वो अच्छे तरीके से हो चुका है सरायरानी से सरायमीर तक आप तस्वीर में भी ये भी देख सकते हैं कि कैसे जो डबलिंग का काम के लिए जो मिट्टि दलना रहता है वो मिट्टी भी पड़ चुका है और मार्किंग में गयरा सारा चीज हहुचुका है दोस्तों तब तक आप open देखिए सराय रानी से सराइ मिर तक डबलिंग काम में क्या क्या हुआ है और क्या नहीं हुआ है हम मिलते हैं आपसे सराय मीर रेलो इस्टेशन के हाई स्पीड एक्षन के साथ तो यह सराय रानी से लेकर सराय मीर तक जो डबलिंग का काम था उसी का यहाँ आप वीडियो देख रहे हैं दोस्तों यहाँ पर आप अच्छे तरिकस देख सकते हैं कि जो डबलिंग के लिए जो रोलर चलाना चाहिए वो रोलर वेगरा सारा चीज चल चुका है अब इसके बाद इसपे एक छोटा वाला और गिट्टी पड़ेगा फिर उसके बाद इसपे बेट का काम किया जाएगा यहाँ लोकेशन सराय रानी से सराय मीर तक के बीच का है हम आप लोक से मिलते हैं सराय मीर रेलियू स्टेशन के स्किप के साथ सराय मीर रेलियू स्किप जो बगल में गुष्ट ट्रेन लगी है अभी में आप लोगों को सराय मीर रेलियू स्टेशन के प्रिफॉर्म्शन के एक का तद्वीर भी दिखा रहा हूँ दोस्तों यहाँ सराय मीर रेलियू स्टेशन के प्रिफॉर्म्शन के एक का है जो कुछ यहाँ पे काम चलना है और आप इस्टेशन पर ये भी देख सकते कि कहीं भी इलेक्टिफिकेशन के लिए पूल या फांडेशन नहीं बना है तो दोस्तो यह जो लूकेशन आप देख रहे हैं यह खुराशन रोड और साहगंज की बीच का थोड़ी थोड़ी क्लिप्स मैंने काट कर सारी वीडियो को एक में जोड़के मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ दोस्तो साहगंज और खुराशन रोड के बीच अभी नहीं डबलिंग का काम चलना है और नहीं इलेक्टिफिकेशन का काम चलना है यानि अभी कोई काम नहीं चलना है खुराशन रोड और साहगंज के बीच तो दोस्तो आप लोग दिखिए खुराशन रोड और साहगंज के बीच जो डबलिंग और लिक्टिफिकेशन का काम चलना है या नहीं चलना है वो आप लोग अच्छे से इस वीडियो में आप लो जो खुरासन रोड रेलो श्टेशन के बात पड़ता है दोस्तो धीरे धीरे करके हमारी ट्रेंड अब साहग अजेलो श्टेशन पहुझ गई है तो जहें दोस्तो इस वीडियो को देखने के लिए थाइंग गौड इद गौड विसलिवाद